नमस्कार, मैं Amrendra Tiwari all time public India पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज स्वागत विशेष रूप से करेंगे, कारण इसके पीछे का यह है कि पहले तो पांच करोड़ व्यूज पार करने के लिए आप लोगों का शुक्रिया Alltime publicindia पर, और दूसरा सबसे बड़ा सवाल जो लगातार लोगों के मन में आ रहा है कि क्या पंचायत चुनाव अब अपने तय समय पर नहीं होंगे। सरकार ने पहले झूठ बोला था जनता से, अब यह बात पूरी तरीके से साफ हो चुकी है। सरकार ने कहा था कि किसी भी कीमत पर दिसंबर से पहले पंचायत चुनाव कराए जाएंगे। ये दावे खोखले साबित हुए। अब क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं, ये ताजा क्रियाकलाप जो हैं, ताजा कार्यकलाप सरकार के, जिस तरीके से सरकार ने सरकार आपके द्वार आपका अधिकार कार्यक्रम की लॉन्चिंग की है, और ये अच्छा है। मुझे लगता है कि ये सरकार को पहले ही करना चाहिए था, दो महीना एक महीना पहले ही करते तो वो ज्यादा बेहतर होता। लेकिन चलिए, देर आए दुरुस्त आए, इस कार्यक्रम को लेकर मैं विरोध में नहीं हूं, लेकिन झूठ क्यों बोला गया पंचायत चुनाव को लेकर? पंचायत चुनाव अब इस इन हालातों में होना मुश्किल लग रहा है। क्या एक बड़ी वजह इसके पीछे की यह भी रही कि सरकार अपना इमेज सुधारने जा रही है और सरकार अपना इमेज पंचायत चुनाव से पहले सुधारना चाहती है, इससे किसको फायदा होगा? बीजेपी के तमाम आरोपों के बीच अब आजसू पार्टी ने भी गंभीर आरोप सरकार पर लगा दिए हैं। सरकार पर आरोप लगाते हुए आजसू ने कहा है कि सरकार बताए पंचायत चुनाव क्यों टल गया। तो देखिए दोस्तों, पंचायत चुनाव अब 28 दिसंबर तक मुझे नहीं लगता है कि होने वाला है। 29 दिसंबर को राज्य में सरकार दूसरी वर्षगांठ मनाएगी और उसके लिए जमीन तैयार कर रही सरकार अपने तमाम कार्यकलापों को, क्रियाकलापों को जनता के बीच पहुंचाने के लिए आपकी सरकार आपके द्वार आपका अधिकार कार्यक्रम चला रही है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि पंचायत चुनाव अब कब होंगे, तो कोई नहीं जानता हेमंत सरकार क्या करेगी, कब क्या ऐलान कर देगी और कब क्या किस चीज के बारे में सोचना ही बंद कर देगी। सबको लग रहा था कि दिसंबर से पहले पंचायत चुनाव करा लिए जाएंगे। यहां तक कि राज्य निर्वाचन आयोग ने एसओपी भी जारी कर दिया कि कितने लोग कैसे घूमेंगे, बूथ केंद्र का लोकेशन जारी कर दिया था, कितने पंचायतों में किस तरीके से बूथ डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कहां पर कितने बूथ बनेंगे, कितने पंचायतों में मतदान होगा, क्योंकि शहरीकरण के कारण जो है निकाय चुनाव आ, वो भी आगे होने वाले हैं। और अब तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव एक ही साथ हो जाए। क्या ये संभव है? तो बिल्कुल संभव है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर हेमंत सरकार चाहेगी तो दोनों की अनुशंसा एक साथ कर सकती है। और मुझे लगता है कि अब आने वाले दिनों में दोनों चुनाव एक ही साथ होने की उम्मीद ज्यादा है। तो अब सवाल यह उठता है कि पंचायत चुनाव को आखिर क्यों टाला गया? तो देखिए, दो बड़े कारण इसके पीछे नजर आते हैं। एक तो सरकार जो है ग्राम पंचायतों तक अपना इमेज सुधारना चाह रही थी, इससे किसको फायदा होगा, क्योंकि पंचायत चुनाव तो दलगत चुनाव नहीं है, लेकिन हर कोई जानता है कि फिर भी कुछ ना कुछ इफेक्ट तो पड़ता ही है। फिलहाल के लिए इतना ही। फिलहाल पंचायत चुनाव जो है वो ऐसा लग रहा है कि टल गया है। आधिकारिक रूप से अभी तक सरकार की तरफ से कोई लेटर इस पर नहीं आया है, राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं किया गया है, लेकिन फिलहाल दोस्तों ऐसी उम्मीद जताई जा रही है। Alltime publicindia लगातार आपको हर खबर जो है वो पहुंचाती रहेगी। फिलहाल के लिए इतना ही, लेते हैं आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जोहार Jharkhand, जय।